यदि वो गट्स रखते हैं हमारे गुरुकुलों को बंद करने का, तो गट्स रखें कि वो भीख मांगना, वो लूट मचाना हमारे मंदिरों का तुरंत पूरी तरीके से बंद कर दें। हम पूरी तरीके से आत्मनिर्भर हैं मोदी जी, हम पूरी तरीके से आत्मनिर्भर हैं कि हम अपनी वैदिक शिक्षण संस्थाओं को पालित पोषित कर सकते हैं, बच्चों को शिक्षित कर सकते हैं।
Ankur Arya, आप बोलिए, मतलब क्या जिसका भी जिक्र वसीम रिजवी साहब कर रहे हैं, ये सब पढ़ाया जाता है क्या मदरसों में?
आ, मैं सबसे पहले तो ये बता दूं कि पूरे जितना भी पैनल है, मैं अकेला, मुझे ऐसा लगता है कि मैं जो वैदिक गुरुकुल से संस्कृत से पढ़ा हुआ हूं और मैंने गुरुकुल से शिक्षा ग्रहण की है, और गुरुकुलों में पढ़ने वाला हर बच्चा, जिसने जहां तक मैंने जो देखा, जो आपने सवाल ही पूछा था क्या अभी तक वहां से कोई ऐसा आतंकवादी निकला है, मैं कह रहा हूं कि आतंकवादी तो छोड़िए आप, सामाजिक पृष्ठभूमि को और देश की छवि को कोई नुकसान तक देने वाला व्यक्ति आज तक किसी वैदिक गुरुकुल से नहीं निकला है। और आपने जो बात की है संस्कृत की, मैं पूछना चाहता हूं, सरकार के भी लोग यहां पर बैठे हुए हैं, मंदिरों के पैसे के ऊपर क्या सरकार का हक नहीं होता है? यदि धार्मिक मामला ही है तो मंदिरों से जो भी अनुदान लिया जाता है, जो भी कोष बढ़ाया जाता है, राज्यों का भी और केंद्रों का भी, तो उसको बंद कर दीजिए, तो यह निजी मामला हो जाएगा और मंदिर अपने आप जो अपने गुरुकुल है उनकी स्थापना करेंगे।
नहीं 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 नहीं, एक मिनट एक मिनट अंकुर अंकुर एक मिनट, मैं समझ नहीं पा रहा हूं, मुझे समझाइए, अगर मदरसों को बंद किया जा रहा है assam में, ये कहते हुए कि धार्मिक आधार पर शिक्षा का बंटवारा नहीं, तो फिर संस्कृत स्कूलों को क्यों ना बंद किया जाए?
सीधी सी बात है। जी,
वहां पर भी तो गवर्नमेंट एड फंडिंग है।
मैं तो नहीं, मैं अच्छा assam की ले लीजिए ना आप बात, कि जहां जनसंख्या का अनुपात तो बहुत बड़ा है, लेकिन वहां पे 614 मदरसे सरकार के द्वारा अनुदानित थे और वहीं पर 100 केवल संस्कृत के थे।
हाँ।
तो 100 अगर वो बंद भी कर भी रहे हैं तो
अच्छा, लेकिन आप सोचिए 614 614 बंद कर दीजिए, 100 मत बंद करिए, ये ठीक होगा?
नहीं, मैं मेरी तरफ से तो कर दीजिए। संस्कृत में और वैदिक गुरुकुल में तो फर्क है।
तो मैं भी तो वही कह रहा हूं, मैं भी तो वही कह रहा हूं।
मैं मैं संस्कृत, आपको समझना पड़ेगा संस्कृत स्कूल और वैदिक गुरुकुल में फर्क है। यदि आप मदरसे की बात करते हैं उसकी तुलना संस्कृत स्कूल से नहीं बल्कि वैदिक गुरुकुल से कीजिए, सीधी सी बात है। यहां पे यह भी बड़ा झोल है, यहां पे हमें समझना पड़ेगा ये बात।
नहीं, लेकिन फैसला सही है ना फिर? ये तो ये तो सेकुलर फैसला हुआ ना एक तरीके से, मदरसे भी बंद तो संस्कृत स्कूल भी बंद, कोई सवाल ही।
नहीं, संस्कृत सेकुलर फैसला है, ये ये पूरे देश में होना चाहिए।
ये शोएब कासमी साहब जो है सरस्वती शिशु मंदिर से पढ़े हैं, मदरसे से Ankur Arya आप पढ़ सकते हैं? क्योंकि हम तुलना कर रहे हैं ना संस्कृत स्कूल, तो क्या आप पढ़ सकते हैं अंकुर मदरसे?
नहीं, नहीं पढ़ सकते हैं, क्योंकि देखिए स्पष्ट रूप से है कि मदरसा जो है वो एक मजहबी शिक्षण संस्थान होता है, और जो आप ये बता रहे हैं कि शिशु मंदिर वो मजहबी शिक्षण संस्थान नहीं है, उसमें सारी शिक्षाएं दी जाती हैं बराबर।
ठीक है, आप बोलिए, आप, आप कंप्लीट कर लीजिए। जितने सेकुलर सो कॉल्ड सेकुलर या मदरसे की वकालत करने वाले होंगे वो शायद भेजेंगे ही नहीं अपने बच्चों को मदरसे में
और बहुत तो,
आप यही पूछ लीजिए, ये भी नहीं, ये भी नहीं भेजते होंगे, आप इन्हीं से
पढ़ने के लिए। वकार साहब,
मदरसों में जो फैसला हुआ है assam के अंदर, वो फैसला इसलिए नहीं है कि
पूछ लीजिए।
वकार साहब, वकार साहब,
हम कोई आतंकवाद है या कुछ है, वो इसलिए हुआ है ताकि उनकी तालीम के अंदर रेवोल्यूशन लाए, अच्छी तालीम दे सके।
सईद आसिम वकार, उसके बाद, उसके बाद आप मदरसों की वकालत करेंगे,
आप नौकरी की बात करेंगे तो आप आप
ये
अपने बच्चों को मदरसे में नहीं भेजेंगे, क्यों भाई,
ये चाहते हैं ना कि आम
की बात
क्यों भाई?
आम मुसलमान के बच्चे जाएं बस वहां, इनके बच्चे
है, आप सरकार से डरते
विजय
पढ़े कॉन्वेंट में।
हैं क्या?
शंकर तिवारी, नहीं सर, मैं
आप?
संविधान सिर्फ एक किताब नहीं है, संविधान इस देश की रूह है और हमें उस रूह को समझना होगा कि संविधान चाहता क्या है।
ऐसा चाहता है, यस, मैं मैं बताना चाहता हूं कि चावला जी यहाँ पे कह
बेईमान मत बनाइए, आप बेईमान बना रहे अपने कम्युनिटी को। आप
आपको आगे बढ़ाना है कि पीछे ढकेलना है?
रहे थे, मुजीबुर रहमान जी कह रहे थे ना कि संविधान ऐसा चाहता है।
हाँ।
एक्चुअली संविधान नहीं चाहता है, तुष्टिकरण की राजनीति चाहती है। और ये जो संविधान जो चाहता है ये हमारे राजनेता ही उसमें ये सब बातें लिखते हैं। That's it. नमस्ते दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Satya Sanatan में। आज जो डिबेट में हुआ, देखिए जब नौ पैनलिस्ट बैठे हुए हों, दसवें एंकर हों, चालीस मिनट का प्रोग्राम हो, तो इसमें हम अपना पक्ष पूरी तरीके से नहीं रख पाते हैं। कुछ मेरे भाई बहनों की शिकायत ये भी है कि आप बीच में किसी को रोकते टोकते क्यों नहीं, अपनी बात क्यों नहीं रखते हैं। देखिए, इसको शिष्टाचार नहीं कहते हैं। और यदि हम गुरुकुल से निकले हुए हैं और हम पहले दर्शक रहे हैं डिबेट में जाने से पहले, तो और हम यही सोचते थे कि यार ये क्यों लोग बीच बीच में चिल्लाते रहते हैं, इससे बाकी सर में दर्द होने के कुछ नहीं होता है। अपना पॉइंट रखने के लिए हमारे पास में अपना प्लेटफॉर्म है, वहाँ से हम ब्रॉडर लेवल पर अपनी बात को कह सकते हैं और जो पॉइंट हमने रखने थे वो हमने रखे भी हैं। सबसे बड़ी बात कि सरकार के नुमाइंदे वहाँ पर थे और सरकार के नुमाइंदों से हमने सबसे पहली जो मांग की है वो सिर्फ ये की है, आप दो चीज़ बताइए। पहली, किसी वैदिक गुरुकुल से निकले हुए किसी भी ऐसे व्यक्ति का जिसने कि आतंकवाद तो छोड़िए, खून खराबा तो छोड़िए, आप ये बताइए कि सार्वजनिक संपत्ति को भी किसी ने अगर नुकसान पहुंचाया हो, पहली चीज। दूसरी चीज कि अगर आप हमारे संस्कृत विद्यालय बंद करना चाहते हैं तो शौक से कीजिए। वैसे भी आसाम की जो जनसंख्या है दोस्तों वो साढ़े तीन करोड़ के आसपास है। वहाँ के जो अल्पसंख्यक मामलों के जो मंत्री हैं उनका स्वयं का मानना है कि मुसलमानों की जनसंख्या 1.3 करोड़ है, लेकिन इसमें से बड़ी बात, इसमें से 90 लाख जो हैं वो बांग्लादेशी हैं, घुसपैठिए हैं, यानी कि केवल 40 लाख लोग जो हैं वो स्थानीय मुसलमान हैं। और वो जो 40 लाख है वो भी चार अलग-अलग विभागों में है, सेक्ट्स में है, यानी कि उनमें से कुछ ऐसे सेक्ट भी हैं जो पूरी तरीके से मुसलमान स्वयं को नहीं मानते हैं। उनका जुड़ाव अभी भी अपनी जो स्थानीय आदिवासी जो परंपरा है या हिंदू परंपरा है उनके साथ में भी जुड़े हुए हैं। अब जरा आप गौर कीजिएगा आंकड़ों के ऊपर। आंकड़े ये कहते हैं कि सरकारी मान्यता प्राप्त 614 मदरसे हैं और स्वतंत्र रूप से 900 मदरसे चल रहे हैं। आते हैं हिंदुओं के ऊपर। हिंदू असम के अंदर जो है वो बहुसंख्यक है, लेकिन संस्कृत के स्कूल हैं सिर्फ 100 और जो स्वतंत्र रूप से हैं वो 500। तो अब आप ये देखिए कि नाम चारे के लिए 100 तो हैं, उसको ये कहने के लिए काफ़ी है दूसरे लोगों के लिए कि भाई ये बंद कर रहे तो ये भी बंद कीजिए। मैं इसमें यह मानता हूं और इसी वजह से मैंने स्पष्ट तौर पर कहा कि आपको संस्कृत विद्यालय बंद कर देने चाहिए, और उसका कारण यही है कि 100 के बदले उधर 614 चल रहे हैं। और ये तो वो हैं जो सरकार की नज़र में हैं, जो सरकार की नज़र में नहीं है उनके आंकड़े मैं आप लोगों को बताऊंगा, ये बहुत चौंकाने वाले हैं। भारतवर्ष के अंदर 3 लाख टोटल मदरसे हैं, 2 लाख मस्जिदें और कंटिन्यू रोजाना बहुत सारे मस्जिदें और मदरसे बनते जा रहे हैं। इनका अभी तक कोई रिकॉर्ड नहीं है।
अगले अगर मैं बात करूं, सरकारें अगर आपको बताएंगी तो कोई उन्नीस बीस हज़ार ही बताएंगी, वो कभी आपको नहीं बताएंगे कि दो लाख तीन लाख के आसपास तो इस, और टोटल मिला करके देखिए मस्जिदों के अंदर भी मदरसे चलते हैं, उनको यदि आप मिला लेंगे तो और ज़्यादा बढ़ जाएंगे। अब आप मुझे ये बताइए कि assam के अंदर इतनी सी जनसंख्या के नाम पर इतने सारे मदरसे क्यों चल रहे हैं। दूसरे पॉइंट पर मैं आता हूं कि जिस समय पर सीरिया से मुसलमान भागे और जर्मनी में उनको शरणार्थी के रूप में एक्सेप्ट किया गया था, तो उस समय पर टर्की और सऊदी अरेबिया ने यह कहा था कि हम आपको वहां पर मस्जिदें और मदरसे बनाने के लिए डोनेशन देंगे। क्या सऊदी अरेबिया और टर्की ये नहीं कह सकते थे कि हम आपके खाने पीने रहने सहने के लिए देंगे, कपड़े लत्ते के लिए पैसा देंगे? उन्होंने नहीं कहा। उसका कारण क्या है, जरा आप सोचिए, आप लोग भी बहुत प्रबुद्ध हैं। दूसरी बात पर मैं आता हूं, जहां जहां से हिंदुओं को भगाया गया मार करके, वहां पर सर्वाधिक मात्रा में मदरसे क्यों बने? जैसे कि कश्मीर, तो कश्मीर के अंदर जब लैंड जिहाद का एक्सपोज हुआ तो वहां पर पाया गया कि सबसे ज्यादा हिंदुओं को भगाने के बाद में वहां पर मदरसे और मस्जिदें बनी, और उसके पीछे भी गल्फ कंट्रीज से बहुत पैसा आया था। भारतवर्ष में मुसलमानों की जो हालत है, स्थिति है, वो बहुत दयनीय भी है। बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं, उनकी शिक्षा के लेकर के, माल न्यूट्रिशन के लेकर बहुत सारी ऐसी समस्याएं हैं, लेकिन कभी भी छप्पन देश उस चीज़ के लिए पैसा नहीं देते, बल्कि वहाँ पर मदरसे और मस्जिदें के निर्माण के लिए पैसा देते हैं। इसका कारण समझने का प्रयास कीजिए। चाहे वो मेवात हो, चाहे वो कैराना हो, चाहे कश्मीर हो, चाहे केरल हो, चाहे पश्चिम बंगाल हो, और चाहे बिहार और उत्तर प्रदेश हो, जहां जहां से हिंदुओं को भगाया जाता है, पहली चीज। और जहां जहां पर मस्जिद और मदरसों की मात्रा संख्या बढ़ जाती है, वहां वहां से हिंदुओं को बाद में पलायन क्यों करना पड़ता है, दूसरी चीज। इसका आंसर तो आप ही को देना पड़ेगा, मैं हर बार आंसर नहीं करूंगा। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर, जो बॉर्डर एरियाज हैं, जो हमारे जो आर्मी के कैंटोनमेंट हैं, जो हमारे एयरपोर्ट हैं, इन सब के आसपास मदरसे और मस्जिदों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। इसका कारण मुझे बताइए। नेपाल बॉर्डर हो, चाहे वो पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश का बॉर्डर हो, चाहे वो गुजरात का बॉर्डर हो, चाहे पंजाब का बॉर्डर हो, चाहे हरियाणा का बॉर्डर, चाहे उत्तर प्रदेश का बॉर्डर हो, बॉर्डर क्षेत्र में और जहां जहां हमारे सैन्य गतिविधियां हैं, जहां जहां पर रेलवे की गतिविधियां हैं और प्लेटफॉर्म स्टेशंस हैं, वहां पर मज़ारों की ये संख्याएं क्यों बढ़ती जा रही हैं, इसका जवाब मुझे आपसे चाहिए। यदि एक तरफ हम देखेंगे जनसंख्या का अनुपात हिंदुओं का ज़्यादा, लेकिन उनको मिलने वाला अनुदान बहुत कम, दूसरी तरफ मुसलमानों की जनसंख्या कम, लेकिन उनको मिलने वाला अनुदान बहुत ज़्यादा है। अगले पॉइंट पर आता हूं। एक डॉक्टर हैं, इन्होंने एक रिसर्च पेश की है दो दिन पहले ही, और इन्होंने कहा कि दो लाख से ज़्यादा मदरसे, मैं आपको पढ़ करके बताऊंगा। इन्होंने बताया है कि उत्तराखंड के अंदर दो लाख इकसठ हज़ार आठ सौ मदरसे कभी हुआ करते थे, जिस समय पर उनके पढ़ने वाले जो छात्रों की संख्या में उस समय पर अट्ठासी, अट्ठासी परसेंट गिरावट आ गई, जब सब छात्रों को छात्रवृत्ति मिलने से पहले आधार से उनको लिंक किया गया। अर्थात जहां पर चौदह करोड़ रुपए दिए जा रहे थे छात्रवृत्ति के नाम पर, वहां वो घट करके सीधे दो करोड़ हो गए। अर्थात ये जो करोड़ों की जो धांधली है ये मदरसों के नाम पर होती है। अब मैं आता हूं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर कि ये तो अकेले उत्तराखंड की बात हुई। अब उत्तर प्रदेश में तकरीबन तीन साढ़े तीन हजार मदरसे फर्जी चल रहे थे, जैसे आधार से उनको जोड़ा गया वो सारे के सारे गायब हो गए। इसी प्रकार पूरे भारतवर्ष के अंदर यदि हम देखें तो बीसियों हजार ऐसे मदरसे हैं जो बंद हुए, नदारद पाए गए, फर्जी थे। इस प्रकार के आंकड़े हमारे साथ हैं, सामने हैं। अगले पॉइंट पर मैं पहुंचता हूं कि आपने केरल से मदरसों से पकड़े जाने वाले आतंकवादियों को भी देखा है, आपने देवबंद से हथियार बंद मदरसा छापों को भी देखा है, आपने अभी शोपियां में तेरह आतंकवादी बनाने वाला मदरसा जो पकड़ा गया, जिसके तीन, तीन जहां के मौलवी भी पकड़े गए हैं, आतंकवादी गतिविधियों में शामिल होने की वजह से जो आतंकवादी बने, इनको भी पकड़ा गया है। और अगर हम पिछला पूरा रिकॉर्ड उठा करके देखें तो हजारों की संख्या में ये तादाद आती है। आप कभी ये ना सोचें कि ये ग्रेजुएट हो गए, ग्रेजुएट तो कभी के टाइम में ओसामा भी था, लेकिन वो भी एक मदरसा छाप था। इस तरह से मदरसों से लगातार निकलने वाले जो आतंकवादी हैं उन पर लगाम लगाए जाने हेतु पूरे भारतवर्ष में इनको बैन कर देना चाहिए। अब मैं अगली बात पर आता हूं। मदरसों ने अभी तक ऐसी क्या चीज़ दी है, क्या ईजाद किया है जो कि पूरे विश्व के वैज्ञानिक मिलकर के ना कर पाए हो? भाई उन्होंने कोई ऑटोमेटिक पंचर लगाने का मशीन बना दिया है, कोई रॉकेट साइंस दे दिया है, कोई टीवी दे दिया है, कोई सैटेलाइट दे दिया है, कोई वायुयान दे दिया है, कोई सर्जरी का कोई ऐसा आइटम दे दिया है, कोई यातायात के माध्यम में या संचार के माध्यम में या किसी भी माध्यम में कुछ टेक्नोलॉजी दी हो? नहीं दी है। इवन फिजिक्स में, फिजिक्स की इनकी किताब के इंट्रोडक्शन में यह कहा जाता है कि अल्लाह मियाँ ने संसार को बनाया और अल्लाह मियाँ ने कहा कि हो जा, और ये धरती और ये संसार पूरा का पूरा बन गया। अब ये तो इनका साइंस है, मदरसा छाप साइंस है। अब जफरुल इस्लाम जैसे जो भाई साहब हैं, इनके लोग, ये राजनीतिक प्रॉब्लम हो सकती है और वो कहते भी हैं कि भाई मैं जिस मजहब से आता हूँ मेरा भी कुछ जिम्मेदारी बनती है कि मुझे उनको जवाब देना होता है, इसलिए मैं यहाँ पर वो सब बातें नहीं कह सकता हूँ। लेकिन हमारी ऐसी कोई जिम्मेदारी नहीं बनती है क्योंकि हम राजनीतिक नहीं हैं। इस वजह से इन सब चीज़ों को छिपाने हेतु सरकारें बहुत बड़े बड़े प्रपंच रचती है। अब मैं आता हूं अपने सबसे बड़े पॉइंट के ऊपर। आपको हमारे संस्कृत विद्यालय बंद करने कर दीजिए, आपको हमारे गुरुकुल बंद करने कर दीजिए, जबकि हमने आपको बता दिया है कि गुरुकुलों ने कितने बड़े बड़े सन्यासी, कितने बड़े बड़े बिजनेस टाइकून, कितने बड़े बड़े योगी और कितने बड़े बड़े ऐसे धर्मात्मा और विद्वान दिए हैं जिन्होंने देश ही नहीं पूरे विश्व के अंदर गुरुकुलों का और संस्कृत का और संस्कृति का नाम और ख्याति दी है।
कुरान और जो मदरसे हैं वो हमारी संस्कृति नहीं बल्कि 1400 साल पहले उत्पन्न एक अरेबियन, एक रेगिस्तानी मजहब की बनाई हुई कैंटोनमेंट है, जिसको लेकर के पिछले दिनों भाजपा के एक नेताजी मेरे ऊपर भड़क भी गए थे। लेकिन मैं स्पष्ट कहना चाहता हूं, खुल करके बोलता हूं, ये कैंटोनमेंट है जहां पर इस तरीके की मजहबी लोग तैयार किए जाते हैं। संस्कृत और संस्कृति हमारी खुद की अपनी प्राचीन परंपरा है, इसको बढ़ावा मिलना ही चाहिए। लेकिन सरकार यदि इसको बंद करना चाहती है तो सरकार गट्स दिखाए, सरकार गट्स दिखाए कि अगर वो हमारे शैक्षणिक संस्थान गुरुकुलों को बंद करना चाहती है तो हमारे मंदिरों से जो गजनबी वाली लूट उसने जारी रखी हुई है उसको तुरंत बंद करे। इस बात पर मैंने डिबेट में भी यह बात कही थी कि तुरंत इस लूट को बंद किया जाए। गजनबी मर गया लेकिन यह लूट आज भी जारी है। हमारे मंदिरों में करोड़ों अरबों रुपयों का दान का चढ़ावा चढ़ता है। हिंदू लोग आस्था से अपने भगवान के चरणों में कुछ ना कुछ अपनी कमाई का दान में अर्पित अर्पण करना चाहते हैं, वो करते भी हैं और वो अकूत संपत्ति जुड़ जाती है। और ये जो संपत्ति पहले हुआ करती थी गजनबी के लूट मॉडल से पहले, उससे पहले इस धन का जो प्रयोग था वो हमारे गुरुकुलों को प्रबल करने, बच्चों को पढ़ने और पढ़ाने के लिए और शोध संस्थाओं में यूज करने के लिए होता था। हमारी यूनिवर्सिटीज़ को बख्तियार खिलजी जलाता है, लेकिन बख्तियावर के नाम से यहाँ पर शहर के शहर बन जाते हैं। उन गुरुकुलों की पुनर्स्थापना हम स्वयं कर लेंगे। सरकारों से निवेदन है कि वो बीच में से हट जाएं, हमारे मंदिरों की लूट ना करें। या फिर हमें बताएं कि मस्जिदें आपको कितना पैसा दे रही हैं तो आप मदरसों को जो सपोर्ट कर रहे हैं, या आप बताएं कि क्या हमारे मंदिरों की लूट का पैसा ही तो कहीं मदरसों में आतंकवादियों को तैयार नहीं करवा रहा है। चर्चों को पैसा दिया जा रहा है, वही पैसा लौट करके हमारा मतांतरण करवाता है, हमारे आदिवासी भाइयों बहनों का मतांतरण करवाता है। हमें इन सब चीज़ों का जवाब चाहिए। देखिए दोस्तों, आप जब तक लुल बनाए बैठे रहेंगे, जब तक आप समस्या को देख करके आंखें बंद करते रहेंगे, जब तक आप शुतुरमुर्ग की तरह मुंडी जो है अपनी रेत में धसाए रखेंगे, चाहे सरकार किसी की भी हो, कार वही है, सिस्टम वही है, ड्राइवर चेंज होने से सिस्टम चेंज नहीं होता है। आपको अपनी सरकारों से पूछना पड़ेगा, कहना पड़ेगा मेरा मंदिर मुझे वापस करो, मैं अपने सिस्टम को भगवान खुद देख लूंगा। जब धार्मिक मामला है, मजहब का मामला है, मदरसे और गुरुकुलों का, तो भैया आप अपने मदरसे संभालो, मैं अपने गुरुकुल संभालता हूँ, लेकिन साथ ही साथ जैसे आप अपनी मस्जिदें संभाल रहे हो वैसे मैं अपने मंदिर भी संभालूंगा। मेरा मंदिर इतना कैपेबल है कि मैं अपने गुरुकुल चला सकता हूं, मैं अपने शैक्षणिक संस्थाओं को चला सकता हूं, मुझे किसी सरकार की कोई बैसाखी लेने की आवश्यकता नहीं है। सरकारें गट्स दिखाएं, हमारे मंदिरों को मुक्त करें, मेरा मंदिर मुक्त हो और उस मंदिर पर जो हक है वो उसके भक्तों का है और उसको अपनी धार्मिक शिक्षा देने का पूर्ण अधिकार है। सरकारें बाहर में जाएं, वो हमारे गुरुकुलों को, हमारे शैक्षणिक संस्थाओं को बंद करें अथवा ना करें। साथ ही यदि वो गट्स रखते हैं हमारे गुरुकुलों को बंद करने का, तो गट्स रखें कि वो भीख मांगना, वो लूट मचाना हमारे मंदिरों का तुरंत पूरी तरीके से बंद कर दें। हम पूरी तरीके से आत्मनिर्भर है मोदी जी, हम पूरी तरीके से आत्मनिर्भर हैं कि हम अपनी वैदिक शिक्षण संस्थाओं को पालित पोषित कर सकते हैं, बच्चों को शिक्षित कर सकते हैं। आपको फैसला लेना है कि आप कब हमारे मंदिरों की लूट बंद कर रहे हैं। आप ही के मॉडल पर चल रहे हैं आत्मनिर्भर भारत, तो आत्मनिर्भर गुरुकुल, आत्मनिर्भर मंदिर। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मैंने फैक्ट रखने का प्रयास किया है। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो, जानकारी से भरपूर लगे तो इसको सबके साथ में शेयर अवश्य करें। सत्य सनातन आपका अपना प्लेटफॉर्म है जो कि आपकी आवाज उठाता है, इसको सब लोगों तक पहुंचाएं और इसको आगे बढ़ाएं। मेरे संग बोलिए सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।